तो काइनेमेटिक्स का अगला क्वेश्चन करते हैं। ये क्वेश्चन 2018 JEE mains में पूछा गया था। इस क्वेश्चन में देखेंगे कई सारे ग्राफ बनाए गए हैं। ये सारे ग्राफ किसी एक ही बॉडी का जो motion होता है उससे रिलेटेड है। हमें देखना है कि इनमें से कौन कौन सा जो ग्राफ है वो सही है और कौन सा गलत है। हमें गलत वाले को जो है सेलेक्ट करना है। क्वेश्चन में कहा गया है all the graph below are intended to represent the same motion. मतलब कोई एक पार्टिकल motion कर रहा होगा और उसी के motion को चारों ग्राफ में दिखाया गया है। तो तीन ग्राफ तो बिल्कुल सही तरीके से रिप्रेजेंट करते होंगे उसके motion को, चौथा जो है वो मैच नहीं कर रहा बाकी से, है ना। तो वो देखना है। One of them does it incorrectly, pick it up. तो जो गलत तरीके से रिप्रेजेंट करता है उसको हमें सेलेक्ट करना है, ठीक। तो जैसे कि इसमें देखेंगे, इसमें क्या हो रहा है कि पहले वेलोसिटी पॉजिटिव में है और मैक्सिमम है एक तरह से, उसके बाद वेलोसिटी डिक्रीज होते होते जीरो हुआ, फिर निगेटिव हो गया। निगेटिव वेलोसिटी का मतलब है कि पार्टिकल पीछे मुड़ गया है, ठीक। और देखेंगे कि इसका स्लोप कांस्टेंट है, यानी कि एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। वीटी ग्राफ का स्लोप क्या बताता है? एक्सेलरेशन बताता है। अगर आप मेरा वीडियो देखेंगे तो मैंने उसमें बताया है कि कौन सा ग्राफ जो है उसके स्लोप से क्या निकलता है और उसके एरिया अंडर कर्व से क्या निकलता है, कौन सी क्वांटिटी पता चलती है, वो सारा उसमें बताया हुआ है। तो उसको अगर आप ध्यान में रखेंगे तो देख सकते हैं कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो स्लोप है वो एक्सेलरेशन बताता है, ठीक। तो चूंकि स्लोप कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। उसी तरह से बी वाले ग्राफ में भी क्या बता रहा है, वेलोसिटी और पोजीशन ग्राफ है। ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ था, ये वेलोसिटी पोजीशन ग्राफ है। तो वेलोसिटी शुरू में ज़्यादा है, फिर जैसे जैसे पोजीशन बढ़ रहा है तो वेलोसिटी डिक्रीज हो रहा है, घट रहा है, ठीक। उसके बाद पार्टिकल जो है उल्टा चलने लगा है, निगेटिव में चलने लगा है, तो पोजीशन वापस उसी पाथ पर आ रहा है, क्योंकि पोजीशन फिर से देखेंगे वो सारे पोजीशन जो जाते टाइम में थे वो वापस आते टाइम में सारे पोजीशन फिर से आएंगे, फिर से पार्टिकल इनिशियल पोजीशन पर पहुंच गया है, है ना। तो अगर दो को देखें, ये दोनों मैच कर रहे हैं, है ना, तो इसका मतलब है कि दोनों सही वाले हैं। तो कुछ ऐसा motion देखने से लग रहा है कि एक पार्टिकल है जिसको u velocity से प्रोजेक्ट किया गया है और एक्सेलरेशन जो है वो निगेटिव है। तो इसके लिए वेलोसिटी का इक्वेशन आएगा u minus A T, ये आएगा। अगर हम वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट या पोजीशन अगर आप देखें तो v square is equal to u square minus 2as, ये आना चाहिए। यहाँ पर ये पोजीशन है एक तरह से, और पोजीशन और टाइम जो है उसका लिखेंगे ut minus half a t square, है ना, इस तरह से लिखेंगे। तो देखते हैं कि ये कौन कौन से ग्राफ इन तीनों इक्वेशन के हिसाब से बनाए गए हैं। जैसे सबसे ऊपर वाला इक्वेशन है v equal to u minus a t, है ना। तो देखेंगे ये जो ग्राफ है इसमें y axis पर वेलोसिटी है, x axis पर टाइम है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर मैं v को y से रिप्लेस कर देता हूँ क्योंकि वहाँ पर वेलोसिटी जो है y axis पर रखा गया है, और t को x से रिप्लेस करता हूँ क्योंकि x axis पर टाइम रखा गया है। तो इस तरह से ये हो जाएगा y is equal to c minus m x, यानी y is equal to minus m x plus c। Straight line का इक्वेशन है, है ना, और इसी स्ट्रेट लाइन का ग्राफ भी वहां पर दिया गया है। तो पहला ऑप्शन इससे मैच करता है। दूसरा वाला जो है इसमें देखेंगे वेलोसिटी और एस का ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं, वेलोसिटी और पोजीशन का, है ना। तो v को अगर मैं रख देता हूँ y axis पर, v y axis पर रखा है तो v को मैं y से रिप्लेस करूंगा, पोजीशन x axis पर है, पोजीशन को s से या x से भी रिप्लेस कर सकते हैं आप, इसको x भी लिख सकते हैं, तो इसको भी x लिखना पड़ेगा, है ना। तो ये हो जाएगा y square is equal to, ये तो कोई कांस्टेंट है, है ना, तो y अभी ऐसे रहने देते हैं, v square is equal to u square minus 2ax। तो यहाँ से x की वैल्यू अगर आप निकालना चाहेंगे तो ये आएगा, इसको इधर ले आते हैं, इसको इधर ले आते हैं ना, तो u square minus v square by 2a। तो ये x is equal to c minus b x square ऐसा कुछ आएगा, है ना। तो देख सकते हैं x square के आगे, मतलब इसको मैं y कह देता हूँ, y axis पर v रखा है, तो y square के आगे माइनस साइन है, तो ये पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड जैसा कुछ ग्राफ आएगा, और वैसा ही यहाँ पर दिखाया गया है, है ना। यहाँ से देखेंगे पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड जैसा है, तो ये सही बता रहा है, क्योंकि पार्टिकल इसमें पहले आगे गया होगा, यहाँ पर वेलोसिटी कहीं जीरो हो गई होगी, फिर वापस मुड़ गया होगा इसी पाथ पर, तो जैसे ही पीछे मुड़ेगा वेलोसिटी निगेटिव हो जाएगा, क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो जब वापस यहाँ पर आएगा तो फिर से वेलोसिटी u आ जाएगी, और इसीलिए अगर यहाँ पर u था तो यहाँ पर फिर से u आएगा, माइनस u, direction उल्टा होगा इसलिए माइनस, बाकी मैग्नीट्यूड सेम रहेगा। यहाँ पर ये पॉइंट है जहाँ पर वेलोसिटी जीरो हुआ है, ठीक है। तो ये ग्राफ भी सही रिप्रेजेंट करता है। ये वाला जो ग्राफ है सी वाला, इसमें देखेंगे शुरू में स्लोप जीरो दिखाया गया है, शुरू में स्लोप जीरो है जबकि वेलोसिटी इन दोनों में मैक्सिमम दिखाया गया।
अगर शुरू में वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है तो थोड़ा भी टाइम अगर स्पेंड करेगा चलते हुए तो डिस्टेंस तो बढ़ना चाहिए, जबकि यहाँ पर क्या कह रहा है, डिस्टेंस बढ़ ही नहीं रहा है। ग्राफ है डिस्टेंस और टाइम का, तो डिस्टेंस नहीं बढ़ रहा है, एकदम स्लोप जीरो दिखाया है, है ना। तो इसका मतलब है कि टाइम बढ़ रहा है लेकिन डिस्टेंस नहीं बढ़ रहा, जबकि वेलोसिटी मैक्सिमम है अभी। तो इसका मतलब ये जो ग्राफ है वो गलत है। शुरू में बल्कि बहुत ज़्यादा रेट से डिस्टेंस बढ़ना चाहिए, ठीक। तो ये ग्राफ जो है इन दोनों से मैच नहीं करता। देखते हैं तीसरा वाला मैच करता है क्या। तीसरा जो है पोजीशन टाइम का इक्वेशन, ये देखेंगे x is equal to u t minus half a t square. जो पोजीशन है ये एक्चुअली में y axis पर रखा गया है और टाइम जो है x axis पर। पोजीशन ये x है तो मैं इसको y से रिप्लेस कर दूंगा और ये t जहां जहां वहां x से रिप्लेस करूंगा, तो ये हो जाएगा ax minus b x square. तो ये भी देखेंगे पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड जैसा आ रहा है, x square के आगे माइनस साइन है तो पैराबोला ओपनिंग डाउनवर्ड, तो ये ग्राफ भी सही बता रहा है, है ना। देखेंगे शुरू में पोजीशन जीरो है, शुरू में यहाँ था, फिर लास्ट में भी पोजीशन जीरो हो गया, y का वैल्यू जीरो हो गया, तो फिर से वापस यहीं पर आ गया है, ठीक। और देख सकते हैं कि स्लोप जो है वो इसका धीरे धीरे कम हो रहा है। पोजीशन टाइम ग्राफ का स्लोप क्या बताता है, स्पीड, है ना। तो स्लोप धीरे धीरे कम होने का मतलब है कि स्पीड डिक्रीज हो रहा है, इसमें भी स्पीड डिक्रीज हो रहा होगा, यहाँ पर रुक जाएगा, यहाँ पर स्लोप क्योंकि जीरो हो गया है हाईएस्ट पॉइंट पर। उसके बाद क्या हुआ है, उसके बाद स्लोप वापस बढ़ने लगा है, लेकिन स्लोप निगेटिव हो गया है। स्लोप निगेटिव का मतलब वेलोसिटी निगेटिव, और निगेटिव में स्पीड बढ़ने लगा है, मैग्नीट्यूड बढ़ने लगा, बढ़ते बढ़ते जब यहाँ पर आएगा तो फिर से वापस वही स्पीड जो यहाँ था स्लोप, वही स्लोप यहाँ भी निगेटिव है ना। तो ये ग्राफ ही मैच करता है। तो ये जो तीन ग्राफ हैं वो सेम motion को रिप्रेजेंट करते हैं, जो सी वाला है उन तीनों से कोई रिलेशन नहीं है उसका, और इसलिए वो जो है एक तरह से कह सकते हैं कि जो ऑड है, इन तीनों से डिफरेंट है, वो गलत ऑप्शन है, ठीक।